कि नमस्कार दोस्तों मैं जीवन खर्बदा नहीं दिली से दोस्तों आज मैं आपके सामने xpx10 का एक एक आपके लिए टुटोरियल लेकर हूं तो काफी दोस्तों ने मुझे जो बोला है यह काफी लोगों को नहीं मालूम जानकारी नहीं है कि पैंड्रेफ से टोन हम इसके अ बाद यह बैंक में टोन कैसे चलती है यह कैसे चलेंगे या इसमें लूप कैसे चलेंगे करोखे चलाने और लूप चलाने वो कैसे चलेंगे क्या तरीका है उनका तो दोस्तों आज मैं आपको इस बारे में जानकरी दोंगा मेरे काफी दोस्तों ने मुझे बोला है कि सर हमे कुछ पता नहीं इस बारे में जान करें दीजिए आले कि काफी लोगों ने यूटूब पे इसका वीडियो बना के डाल रखा है फिर भी मैंने अपना एक फर्सम्रा चलो मैं बना के देता हूं कि आपको भी जिसको जानकारी नहीं है इसको भी पता चल दे तो मेरे सभी दोस् बसंद किया है और इसके अलावा एक्सपेक्ट 30 का 4.1 वह भी काफी लोगों ने बसंद किया है और आपका इसी तरह मुझे प्यार मिलता रहे मैं और नए वीडियो आपको देता रहूंगा हां मेरे जो नए दोस्त हैं जो अभी भी जिन्नों ने मेरा चैनल देखा है उनसे सब्सक्राइब करें लाइक करें ताकि मेरे जैसे आने जो भी वीडियो आएंगे वह मैं आपको जल्दी से जल्दी आप तक पहुंच जाएंगे आपको ढूनने की जूरत भी पड़ेगी तो आएब आपको यह बताता हूं कि कीवोड के अंदर टोन कैसे डालनी है आज तो किसी से मारते हैं तो किसी से आपने वहाइं या आपने मेल के जरीय मंगवाई है तो वह टोन आपने वहां से कैसे निकाल के अपने pen drive के अंदर डालनी है फिर उसके बाद installation का में आज है इस news वीडियो में आपने दाल o तो यह जो पैंटर के अंदर टोन कैसे डाले जाती है मैं आपको इसके बारे में आप जानकरी दूंगा और वह मैं नेक्स्ट वीडियों में दूंगा आज मैं आपको इसमें जानकरी देने वाला हूं कि पैंटर टोन कैसी हम इसमें इस्टॉल करते हैं तो दिखें सबसे पहले दो मेरे पेंड रप के चाहिए पेंड लॉडआ रपके अंदर टौन होने चाहिए सबसे पहले क्या करना देखिए मैं पहले कीवोड को आफ कर देता हूं क्योंकि जब भी आप पैंडर लगाएं तो कोशिश करें तो आपको कीवोड होना चाहिए अब मैंने यहां पेंडर लगा रहा है देखो यह मैंने पैंडर लगा दिया है अमिसको अंदर इस्टॉलेशन दूगा तोन कैसे इस्टॉल करनी यह यह मैंने कीवोड़ोन किया अब यह देखिए इस समय कुछ नहीं है इसके अंदर खाल लिए जो कंपनी की टोन आ रही है वो है अब मेरे को इस टोल करना है टोन सबसे पहले मैं देखूंगा मेरा बैक अप कौन कौन सा पड़ा इसकंदर मेरे को कौन सा इस टोल करना है मैं सबसे पहले क्या करूंगा मिन्यू को बटन दबाऊंगा मिन्यू को बटन दबाया और यहां पर लिखाओ आगा सिस्टम यह अपने करसर से आगे बढ़ना है देखिए मैं यहां से प्रस करता जाओंगो यहां से आगे बढ़ता जाएगा यह हमने आना है यूटिलिटी प पर नहीं जाना हमने next पर जाना है घीर स्टोर पर यहाने कि अंदर री स्टोर टोन को रहे तोर करना व्हों कि उसके बाद यही रिश्टोर पर आने के बाद यह को एंटर बतन बाना है यहां मेरे पास बहुत सारे जो मेरे अपने बनाये वह बैक अज़ें वह पड़े ऊए है कर चाहिए और मैं उसको एंटर का बटन दबा दूँगा यह फिर अगेन पुछे का फिर्ष्या करना है यास और यह इस्टॉलेशन शुरू हो गई दोस्तों यह क्रिबन एक से ऐड़ मिनट लगता है इसमें और कभी-कभी किसी में आदा मिनट लगता है किसी में यह में लग जाता है तो इसमें आप घबराई मत थोड़ा टाइम लेता है लोडिंग होने में और जब आपका यह इस्टॉलेशन शुरू हो रखियो तब आपन में किसी बवन को रहता नहीं किसी बटन को छेड़ना नहीं है किसी भी बटन को प्रेस नहीं करना नहीं आपने पावर ओन करने ऑफ करनी है ना ही आपने पेंटर निकालना कुछ अन् gid अव वेट ही जीए कि आपर आपकी स्टॉले racing हो रही है अगर आपके पेंडर के अंदर को लूप डेटा वरर नहीं है को भंक पार निकाल के सकते हैं अगर आपने टूलूप बेकर बजाने हैं तो आप सके अंदर पैंडर लगा रहां दीजिए उसमें कोई प्रोब्रम लोड हो चुकी है अब मुझे देखना कैसे है मेरे बैंक में टॉन आई है के नहीं लोग बार फेवर्ड का बटन दवार के चेक करते हैं या कुछ और ट्रीकर नहीं यह तो हम जो टॉन बनाते हैं वह फेवर्ड के अंदर टॉन पड़ी होती है जब यहां लेकर जाते हैं तो पूरिटन बनें गीं मिलेगी तो मेरे सबसे पहले का तेरा बटन दबाना हैं यह मैंने लग्त लगए मेरे बटन दवारा किया था और ये बैंक नुमर जी लो की पहली टोन याने कि जी रो प्याज जो है नेक्स्ट में स्ट्रिंग ये ये स्ट्रिंग आ गई इसी परकार नेक्ट में चले गए फिर उसकी परकार नेक्स्ट में चले गए ये अब आपको अगले बैंक में जाना है बैंक नंबर जी दो चल रहा है बैंक नंबर एक में जाना है तो आपने बैंक का प्रेस ये वाला बटन जो है इसको प्रेस करना है अब आपको नेक्स्ट बैंक में जाना है तो आप माल लिजा आपको बैंक में एक में जाना है तो आप एक बार प्रेस कर दीजिए इसका मतलब यह होता है कि बैंक नंबर एक चालू हो गया है एक्टिव हो गया है उसकी Tone भी एक्टिव नी हो जब तब आप प्रेस नी करेंगे जब तक आप बटन प्रेस नी करेंगे जैसी मैंने प्रेस किया यह मैरे Bank No.1 की Channel No.2 की Tone आ गई यह जो Benjo बजानी है इसी परकार सारी Tones इसके अंदर आजएंगी फिर मेरे को Next Bank में जाना है तो फिर वही प्रसीसर है आप बैंक का बटन दबाएं अब मान लेजिए बैंक नमबर 5 में जा रहा है तो आप बैंक नमबर 5 का बटन दबा दीजिए और बैंक नमबर 5 की सारी टॉनस में आ गई यह देखिए यह वाइलन आ गई दोस्तों इसी प्रकार सारी टॉनस आप इसमें ऐसी यूज कर सकते हैं बैंक नमबर 0 से लेकर बैंक नमबर 9 तक आप जा सकते हैं आप उसमें टॉन सारी बजाएं और यह installation का भी मैंने तरीका दे दिया आपको और इसके अंदर bank में tone कैसे चलाते हैं यह भी दे दिया है ठीक है दोस्तों अब मैं आपको next वीडियो में अपने ये बताऊंगा कि pen drive के अंदर tone हमने कैसे डालनी होती है को अगर whatsapp पे को tone मंगवाता किसी से या वो अगर mail पे tone मंगवाता है तो वो tone कैसे के अंदर हमने डालनी है installation इसमें उसके बाद का ये परसीसर है ये जो मैं आप बताऊंगा next वीडियो में वो पहला परसीसर होता है तो काफी लोगों की demand तीसर में पहले इसके बारे मताई installation कैसे की जाती है तो इसलिए मैंने पहले वीडियो ये मना दिया है और कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको मैं दूसरे वीडियो जो बनाऊगा जो उसमें आपको भी सब कुछ बताऊंगा और भी जो कुछ होगा और उसके साथ मैं आपको वो भी बताऊंगा और साथ मी बताऊँगा, आपके ईबंड कैसे चलाने है और इन बटनस का क्या, हमारे slider नो लगे है, इनका क्या function है, कैसे कैसी जूज कर सकते हैं, इस्ट में कैसे चला सकते हैं, नेक्स पसंद करी उसके लिए सब का बहुत धन्यवाद बहुत शुक्रिया थेंक्यू एक्सपेक्स टैन के लिए भी और एक्सपेक्स 10 के जो मेरा निया बेकप है सुप्रीमों के नाम से लिए वह नया तो उसके लिए को आपको टेस्ट आपको यह मिले कैसिए के अंदर यह वह तेस्ट मिले और मुझे लगता इसके अंदर काफी कुछ है उसे सीटी के एक्सन 9000 में लेकिन अभी फिलाल मैं इसी का दे रहा हूं इसका एक आपको दो वीडियो दोओंगा और बसाब वीडियो देखते ने मेरा प मुझे या WhatsApp पे मैसेज कीजिए या मुझे YouTube पे मैसेज कीजिए कॉल करना चाहें कॉल भी कर सकते हैं लेकिन कुछ जुरूरी बात हो तब ही आप मैं बिल्कुल फोन आपका अटेंड करूंगा और सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद शुक्रिया थैंक यू जय हिन जय भारत